दीदी आपने इतनी अच्छी बात बताई, मैं इसमें कुछ ऐड ऑन करना चाहूँगा। आप लोग इतना मेहनत करते हो और उसका फल हम लोग लेते हैं। Every 5 days I do a meeting जिसमें लोग ये मेडिसिन खा के ठीक हुए हैं, उन सबके साथ मेरी बात होती है। And we are collecting the highest repository of video testimonials जो लोग ने ये मेडिसिन लिए और उन कैसे ठीक हुआ।
Wow.
इतनी कहानियाँ सुनने मिलती है कि वो सेशन में मैं बहुत एंजॉय करता हूँ जो हम लोग ये करते हैं। डॉक्टर ट्रीटमेंट कराने के बाद वो आते हैं, दे शेयर कि कैसे, और मैं खुद भी I am a user of Nock 19, मैंने कई बार खुद यूज करके देखा है कितना जबरदस्त इफेक्ट होता है। थैंक यू सो मच दीदी for it.
Don't ever thank me, actually हमने कुछ नहीं किया, सब रिसर्च एम्स वगैरह ने करी, हमने कोऑर्डिनेट करा एंड वाज ऑल gurudev. मैं एक बात बताती हूँ, एक बार क्या हुआ, मेरे एक फ्रेंड है, सो इन सब चीजों का ना नॉक 19 कबासुर कुडीनीर के इतने ज्यादा अच्छे बेनिफिट्स है, साइड इफेक्ट जिनको बोल सकते हो। मेरे एक फ्रेंड थे, तब नॉक 19 मार्केट में नहीं आई थी, दिस इज इन 2020, जब पहला वेव आया ना पैंडमिक का, तब कबासुर कुडीनीर ही था सिर्फ। तो one day when I met him he said, Divya देखो, जब मैं कबासुर कुडीनीर रेगुलरली ले रहा हूँ और मेरी ना स्किन पे बहुत सारे पैचेस थे, लाइक ही हैड एक्जिमा, और मेरा देखो स्किन क्लियर हो गया कबासुर कुडीनीर लेने से। मैंने बोला अच्छा, ओ, and he showed me like before and after pictures, उसका हाथ एकदम स्मूथ हो गया था, उसके हाथ पे बहुत सारे रफ रफ पैचेस हुआ करते थे। तो फिर then I went to gurudev and I told him, I said gurudev देखिए ये ऐसा हुआ, समबडी टोल्ड मी कि उनकी स्किन का इशू था, वो ठीक हो गया। तो gurudev बोले हाँ इसमें तो है ना, एक इंग्रेडिएंट का नाम लिया, वो कबासुर कुडीनीर में है ना, वो, अ, रक्त की शुद्धि करता है, इससे स्किन भी साफ होता है। सो, हमें इतने सारे साइड इफेक्ट्स उसके पता ही नहीं है जो अंदर जाके वो इंटरेक्शंस होती हैं। देखिए मैं आपको बताती हूँ, हमारी दो तरह की इम्यूनिटी होती है, ये थोड़ा साइंटिफिक है बट ये बहुत जरूरी है हमारे लिए जानना। हमारे शरीर में दो तरह की इम्यूनिटी होती है, एक होता है innate immunity, I N N A T E, innate immunity, और एक होती है acquired immunity. So innate immunity वो होती है जो हमारी बॉडी का नेचुरल प्रोसेस है और आ, बॉडी का खुद का रिजर्वॉयर है, और जब भी कोई भी बैक्टीरिया या वायरस हमारे अंदर घुसता है तो सबसे पहले हमारी इनेट इम्यूनिटी एक्टिवेट होती है, और अगर इनेट इम्यूनिटी ने उसको वहीं पे मार दिया तो खत्म, कुछ आगे नहीं होता है, यू नो, खत्म, आप ठीक हो जाते हो। अक्वायर्ड इम्यूनिटी क्या होती है कि जैसे आप, आपको एक इन्फेक्शन हो गया, आप, यू नो, आपको एक वायरल इन्फेक्शन हो गया, तो आपकी बॉडी ने सीख लिया कि अरे ये वाला वायरस आया था, इसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज बनी और फिर वो मेमोरी में चला गया। तो इन वन लाइफ टाइम हम ट्रिलियंस ऑफ एंटीबॉडीज बनाते हैं, trillions of different types of antibodies, because इतने तरह के बैक्टीरिया वायरस हैं, राइट।
तो इनेट इम्यूनिटी और एक्वायर्ड इम्यूनिटी में ये फर्क होता है। Innate immunity is something that you have naturally, which is your first line of defence, and acquired immunity is something you acquire every time you get sick, you acquire that immunity. So next time your body can fight that virus. हमने क्या देखा, जैसे मैं अपना अनुभव ही बताती हूँ, नॉक 19 होने के पहले मैं काफी ऑफन मेरे को कॉफ एंड कोल्ड हो जाता था, लाइक यू नो पैंडेमिक के पहले काफी बार जैसे कभी भी टी आर एम्स होते थे या बहुत बिजी हो गए तो फीवर चढ़ गया थोड़ा सा, you know cough and cold हो गया, ये आम बात थी मेरे लिए, महीने में एक बार हो जाना, ऐसे बहुत सारे लोग हैं। नॉक 19 खाने के बाद मुझे ये नहीं होता, even if I don't eat Nock 19। क्यों? बिकॉज नॉक 19 आपकी इनेट इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तो क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट तरह के सेल्स, हमारी immune system is a very complex system, different different तरह के सेल्स होते हैं हमारी बॉडी में। इनेट इम्यूनिटी के जो सेल्स होते हैं, जिन एक तरह के उनमें से मैक्रोफेजेस भी होते हैं, तो नॉक 19 उसको एक्टिवेट करता है। तो नॉक 19 खाने से क्या होता है, आपकी इनेट इम्यूनिटी बढ़ जाती है। इनेट इम्यूनिटी बढ़ने से क्या होता है, आप बीमार ही कम पड़ेंगे। तो अगर आप थोड़े टाइम तक रेगुलरली खाते हैं तो फिर आपका बीमार पड़ना ही कम हो जाएगा, at least because of upper respiratory infections. वो जो कॉफ, कोल्ड, फ्लू, ये सब बंद हो जाएगा, बिकॉज जैसे ही आपकी बॉडी में वायरस आया, आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग है कि तभी खत्म। जैसी बॉडी में बैक्टीरिया है, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है तभी खत्म। वो एंटीबॉडी स्टेज तक जाता ही नहीं है। जैसे एक रात को थोड़ा खांसी जैसा हुआ, अगले दिन सुबह ठीक। सो नॉक 19, और फिर नॉक 19 एक अकेली ऐसी रिसर्च मेडिसिन है जो अभी ऑस्लो में, यूरोप में दो जगह पे उस पर रिसर्च हो रहा है, स्टैनफोर्ड में उस पर रिसर्च हुआ, जो कि आई थिंक बहुत कम आयुर्वेदिक मेडिसिन पे होता है।